हमारे संदर्भ में मैं कह रहा हूँ।
अच्छा, ये ये मुक्तिबोध और अज्ञेय को लेकर हाँ। आप एक बार आपस में कुछ ये कुछ बात हुई थी, तो क्या बात हुई थी? कोलकाता का ही वो प्रसंग है।
कोलकाता का ही वो प्रसंग है।
जी।
बिरला व्याख्यान माला में भाग लेने के लिए अज्ञेय जी आए थे। तीन दिन उनका कार्यक्रम चला। उनका विषय था काल के आयाम।
जी।
उन्होंने इच्छा ज़ाहिर की कलकत्ता के साहित्यकारों से मिलने की। उन्हीं दिनों वे चौथे सप्तक के संभावितों का चयन भी कर रहे थे। उनको लेकर एक कार्यक्रम हुआ सावित्री गर्ल्स कॉलेज में।
जी।
वहाँ वरिष्ठ साहित्यकार हर्षनाथ जी ऑफ़िस सुपरिटेंडेंट हुआ करते थे, उन्होंने मैनेज किया था। कलकत्ता के लगभग सभी बड़े और छोटे कहलाने वाले मझोले साहित्यकार जुटे थे। लगभग पचास की संख्या में हम लोग थे वहाँ।
जी।
अज्ञेय जी ने इच्छा ज़ाहिर की कि कुछ बातचीत आप लोग कीजिए, क्योंकि वह कार्यक्रम उनकी इच्छा के अनुकूल रखा गया था। भाई मनमोहन ठाकुर ने कहा कि बातचीत की शुरुआत ध्रुवदेव तुम करो। मैंने कहा, ठीक है, क्या हिचक है हमको। हम उठे। हमने कहा, अज्ञेय जी, ये आपके भाषण तीन दिन हम सुने हैं, प्यार से सुने हैं, बड़ी महत्वपूर्ण बातें आपने की हैं। एक बात आपने कही है, यथार्थ को लेकर, सड़क का यथार्थ कुछ और होता है, वह यथार्थ रचनाकार के मन में कोई और शक्ल लेता है और रचना में फिर वो दूसरी शक्ल ले लेता है। मैं जानना चाहूँगा कि एक ही यथार्थ आप में और मुक्तिबोध में किस तरह रूपांतरित होता है, ये मेरी जिज्ञासा है। अज्ञेय जी ने प्रश्न सुन लिया। गंभीरता तो उनकी जगत प्रसिद्ध है, कम बोलते हैं ये भी बहुत प्रसिद्ध है, बावजूद इसके लगभग दो मिनट सोचते रहे वे, उन सब लोग देख रहे थे। मैं भी थोड़ा अवाक था, फिर भी अज्ञेय जी का मुँह खुला। मुझे याद है उन्होंने कहा, मेरा दुर्भाग्य है कि मैं ज़िंदा हूँ, मुक्तिबोध का सौभाग्य है कि वो मर गए। मुक्तिबोध पर चर्चा मुझे मारने के लिए की जाती है। मैं क्षुब्ध हो गया और मैंने कहा कि वो मुद्रा मुझे अपनी याद है, आस्तीन चढ़ाते हुए मैंने कहा कि अज्ञेय जी, मुक्तिबोध की हत्या का खून आपके हाथ में लगा है, मुक्तिबोध की हत्या का खून आपके हाथ में लगा है। आप नेहरू अभिनंदन ग्रंथ का संपादन कर रहे थे और मुक्तिबोध यंत्रणाओं के नरक से गुजर रहे थे। कुछ ऐसा ही मैंने उनको कहा। सुनने के बाद अज्ञेय जी बहुत अधिक गंभीर और हो गए। खामोशी तो उनकी जगत प्रसिद्ध है। सभा में भी सन्नाटा सा छा गया। उसके बाद मैंने अपनी बातों में कुछ और कहा ही होगा। वो cultural association freedom, cultural freedom for उस हाँ उस संस्था की ओर भी मैंने संकेत किया कि आपके संबंध वहाँ से थे, तमाम बातें हैं।
Congress for cultural freedom.
अधिक बातें नहीं हुई। अज्ञेय जी ने जैसा जो मैंने कहा वही उत्तर दिया था। इसके बाद कार्रवाई आगे नहीं बढ़ी, विसर्जित हो गई सभा। सब लोग अपने अपने रास्ते लगे। उस कार्यक्रम में हमारे साथी लोग, नई पीढ़ी के भी कई सदस्य, जैसे स्वदेश भारती जी भी वहाँ थे, भाई शंभुनाथ भी थे, कृष्ण बिहारी जी तो थे ही, शायद विष्णुकांत जी भी रहे, लोढ़ा जी भी रहे हों तो आश्चर्य नहीं होगा। ये है वह घटना। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि मेरे अंदर अज्ञेय जी को लेकर कोई अन्यथा भाव नहीं था, शुद्ध जिज्ञासा थी कि आखिर कोई अंतर तो है। लेकिन मैं आज भी मानता हूँ कि उनका वह उत्तर गलत उत्तर था। उतना क्षुब्ध होने का कोई प्रसंग नहीं था। बिना प्रसंग के भी उनका क्षुब्ध होना मुझको तो खला, औरों को जैसा भी लगा हो। कुछ लोगों ने बाद में उसकी रिपोर्टिंग अपने अपने कायदे की। स्वदेश भारती ने अपनी पत्रिका में कुछ लिखा। आदरणीय कृष्ण बिहारी जी भी अपने एक आलेख कहो या संस्मरण कहो, उनकी पुस्तक में है वो दर्ज किया। मुझे ये ज़रूर बुरा लगा कि मुझे मुझ पर शिकायत हो, शिकायत हो रही है कि मैंने लोगों के सिखाने पर ऐसा किया। ऐसा नहीं हो सकता, मेरे चरित्र के खिलाफ है, किसी के उकसावे और सिखाने की बात नहीं है। ये मेरी जिज्ञासा की बात थी। मैं आज भी मानता हूँ कि अज्ञेय जी का उस तरह उत्तर देना गलत था।
तो मुक्तिबोध को लेकर आपकी संजीदगी के पीछे का क्या कारण है?
हाँ?
मुक्तिबोध जी को लेकर आप कुछ ज़्यादा ही संजीदा हैं तो उसको लेकर क्या?
हम्म। तो उसको लेकर उन्होंने कुछ नहीं कहा।
ना आप कुछ ज़्यादा ही संजीदा हाँ।
मुझे मुझे मुझसे पूछ रहे हो।
मुक्तिबोध को लेकर।
इसलिए कि ये दोनों ही हमारे महत्वपूर्ण विचारक हैं, केवल रचनाकार नहीं है, विचारक भी हैं, और इन दोनों का आपसी संपर्क रहा है।
जी।
अज्ञेय जी के ऊपर भी मुक्तिबोध का सहयोगी रुख रहा है। तार सप्तक गवाह है इसका।
तार सप्तक जी पहले कभी रहे हैं वो।
हाँ पहले कभी हैं। और अज्ञेय जी के प्रति मुक्तिबोध के मन में कोई संशय नहीं था। बावजूद इसके खुली दृष्टि के थे। मुक्तिबोध को चोट लग चुकी थी आरएसएस वाली, आप जानते ही हैं, मध्य प्रदेश में या कहाँ पर। वो किताब वाला कांड हुआ ही था। और कुंठा तो मुक्तिबोध और अज्ञेय में अलग अलग रूपों में दोनों जगह थी। मुक्तिबोध को जीवन का संघर्ष जितनी कड़ाई से झेलना पड़ा था, बिना झुके हुए झेलना पड़ा था, वह अज्ञेय जी की ज़िंदगी में कभी नहीं रहा। अज्ञेय जी को सच पूछिए तो मखमल के रास्ते से, मखमली गद्दों से गुजरना पड़ा। उनका जीवन का मकसद कुछ और था। मुक्तिबोध अपनी रचना का उद्देश्य जनचरित्री मानते थे, कालयात्री मानते थे। इसलिए मुक्तिबोध के प्रति हमारे जैसे लोगों के मन में अधिक आकर्षण का होना केवल वर्ग सिद्धांतों के कारण ही नहीं, संस्कार और साहित्य के प्रति दायित्वशीलता के चलते भी है। मुक्तिबोध अपने अभिव्यक्ति में ज़्यादा दायित्वशील साबित होते हैं जीवन के प्रति, जनजीवन के प्रति, जबकि अज्ञेय जी कला के प्रति अधिक सजग दिखाई देते हैं और दूसरी ओर साधारण जन से थोड़ा ऊँचे स्तर पर ही रहना उनको सदा मंजूर हुआ।
तो फिर अज्ञेय जी से आपकी मुलाकात हुई कि नहीं उस घटना के बाद?
उसके उसके बाद बतलाए ना, रानीगंज में साहित्य समावेश हुआ उस घटना के कई वर्ष के बाद, और वहाँ सरदार जाफरी भी थे, ऊँचे स्तर के बहुत सारे लोग थे, अज्ञेय जी भी थे, लोढ़ा जी भी थे, हम भी थे। उद्घाटन सत्र में ही शायद कविता पाठ हुआ। वहाँ मैंने नजरुल इस्लाम पर अपनी कविता पढ़ी और अज्ञेय जी ने धीरे से कहा, आई कांग्रेचुलेट यू. मैंने कहा कि सुनाई नहीं दिया। उन्होंने तो ज़रा ज़ोर से कहा, आई कांग्रेचुलेट यू. मैं वाकई खुश हो गया कि इतना बड़ा साहित्यकार है, क्योंकि अज्ञेय के बड़े साहित्यकार होने का तो संशयग्रस्त कोई सवाल नहीं था। मुझे खुशी हुई। वहाँ मैंने उनको अपनी कविता तोड़ती है पुस्तक, जो उन्हीं दिनों आपातकाल में छपी थी, वो दी भी, प्रसन्न ही दिखे। उसके बाद एक भेंट मेरी उनकी और हुई भारतीय संस्कृति संसद के रजत जयंती समारोह में, जिसका दीप प्रज्वलन उन्होंने ही किया था।
जी। जी जी। जी जी।
मुझे याद है अज्ञेय जी दीप जलाकर खड़े थे, खामोश, कुछ नहीं बोल रहे।
भवानी भाई ने कहा कि भाई बोलो बोलो बोलो, भाई बोलो, लोग सुनना चाहते हैं। बहुत आग्रह के बाद उन्होंने कुछ बातें कही। अगर मैं भूल नहीं रहा हूँ तो उन्हीं दिनों ज्ञानपीठ वाला सम्मान उनको मिला भी था, जिसकी उपार्जित राशि का इस्तेमाल उन्होंने वत्सल निधि के रूप में किया आगे चल करके संभवतः ये घटना है। अज्ञेय जी के प्रति मेरे मन में आज भी सम्मान है, क्योंकि मैं मानता हूँ अज्ञेय का कद एक रचनाकार के रूप में बहुत ऊँचा है। हाँ, उनकी महत्वाकांक्षाएँ उनके कद से भी शायद ऊँची हैं। मुझे ऐसा लगता है कि वो कि नोबेल प्राइज वाली कुंठा थी उनके मन में। ऐसा हो सकता है मैं गलत हूँ, लेकिन लगता है मुक्तिबोध के मन में ऐसी कोई आकांक्षा नहीं थी। मुक्तिबोध मेरे आदर्श यूँ है कि वे बेहद जिम्मेदार गृहस्थ भी थे और ईमानदार थे। रचना और जीवन प्रक्रिया में उनके फांक वह नहीं है जो अज्ञेय जी में भी मिलेगी, बहुतों में मिलती है। इसलिए वे मेरे लिए तो प्रेरणा है। मुक्तिबोध के प्रति मेरी आसक्ति का कारण ये, मुक्तिबोध के रास्ते को सही मानते हुए भी एक अंतर मैं अपने से भी उनका मानता हूँ कि वे तालाब के किनारे खड़े होकर लहरें देखते रह गए, मैं तालाब में कूदा हूँ।
हाँ हाँ।
थपेड़े मैंने खाए
हाँ।
मैंने थपेड़े खाए उन थपेड़ों का दर्द भी मेरी रचनाओं में भी मिलता है।
हम्म,
और मैं ये कतई नहीं मान सकता कि अज्ञेय हों या मुक्तिबोध हों, इनसे आगे का कोई साहित्यकार होगा ही नहीं।
जी।
आज भी साहित्य अपने ढंग से चल रहा है।
हम्म।
जीवन के प्रति समर्पित साहित्य एक साधना की देन होता है। साहित्य अंततः साध्य होता है, सिद्धि की अवस्था तक वो पहुँचता है।
रचनाकार के तौर पर तो आप अज्ञेय को मुक्तिबोध से बड़ा कह चुके हैं।
उनके विस्तार का फर्क बहुत बड़ा है, फर्क बहुत बड़ा है।
अच्छा। जी।
और बड़ा और छोटे का सवाल न किया जाए तो ज़्यादा अच्छा है।
बिल्कुल सही।
दोनों ने अपनी भूमिका अपनी जगह पर की है। गुणात्मक और मात्रात्मक दृष्टि से भी आगे शायद आगे बढ़े, लेकिन जितना काम किया है, केवल पाँच कहानियों वाला गुलेरी क्या आप छोड़ पाएँगे?
तीन तीन कहानी तीन कहानी।
हाँ, कौन?
गुलेरी जी तीन कहानी।
वही कहा उसने कहा था वाली कहानी एक।
हाँ तीन कहानी उनकी है।
हाँ, सरदार पूर्ण सिंह के लेख बहुत कम है, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अज्ञेय में गुणात्मकता भी है, मात्रात्मकता भी है।
जी।
हाँ, मकसद में तो अंतर है। जो परिवर्तन और परिवर्तन के लहर उठाना चाहते थे मुक्तिबोध, उसको लेकर उनके मन में कोई खास चिंता नहीं। उनका जीवन सुख से भी बीता है, अज्ञेय का जीवन दुख ही से, दुख ही जीवन की कथा रही, क्या कहूँ आज जो नहीं कही। महाप्राण वाली बात ये। और रही बात तो मैं अभी भी कहता हूँ कि अज्ञेय की ऊंचाई का कोई दूसरा साहित्यकार न अज्ञेय के दौर में था, न आज है। आपको विरोधाभासी बात लग सकती है, लेकिन ये मैं मानता हूँ। अज्ञेय के प्रति मैंने उनके जो शताब्दी समारोह वाले क्रम में उस अखबार में थे आप, आपने मेरा वो लेख छापा था और उस लेख के के पहले पैराग्राफ का पाठ
प्रभात वार्ता। प्रभात वार्ता।
प्रभात वार्ता में हाँ छपा था और आ, मुझे अज्ञेय पर कार्यक्रम हो रहा था भारतीय भाषा परिषद में, वहाँ से हितेंद्र पटेल का फ़ोन आया था कि भाई साहब आज हम लोग बहुत प्रसन्न है, प्रभा प्रतिभा जी ने अपना वक्तव्य शुरू करने के पहले आपका लेख का एक अंश पढ़ा है कि ये हमारे कलकत्ता के जनवादी साहित्यकार का अंश है। क्योंकि अज्ञेय जी के प्रति सम्मान भाव से मैं बात किया, सम्मान तो अभी करता हूँ। अंध भक्त लोगों की बात अलग है, लेकिन एक रचनाकार के रूप में मुझे भी गर्व है कि मेरी हिंदी में अज्ञेय जैसे लोग भी थे, अज्ञेय भी थे, लेकिन मुक्तिबोध भी दो चार नहीं हुआ करते, अज्ञेय भी दो चार नहीं हुआ करते। थोड़ा सा आगे छूट लेकर कह रहा हूँ, अशोक वाजपेयी को लेकर के इस कदर उत्तेजित नहीं हुआ जाना चाहिए जितना हमारे चंद साथी हो जाते हैं। एक दो दिन में तो ये व्यक्तित्व बना नहीं करते। कौन भूलेगा अशोक वाजपेयी का कम से कम मुक्तिबोध को लेकर के काम करना, वह तो मानिए। और ये कुंठा है, तुम देख सकते हो अपने जीवन प्रसंगों से भी, बात बात पर हर बात का ठीकरा उसी के सिर पर क्यों फोड़ रहे हो भाई? लड़ना है, ताकत है तो लड़ो, समस्याएँ तो सामने है, पहाड़ तो सामने है, टकराओ, कुछ कर पाओ तो करो। और मेरा तो जानते ही हो निर्भय कि अंतरंगता तो मैंने हासिल किसी की की नहीं, शायद कर भी ना पाऊँ।
अच्छा कलकत्ता में फिर आए थे अज्ञेय जी उस समय भी मुलाकात हुई थी तीसरी बार?
आगे तीन मीटिंगों का तो तुमसे मैं बतला।
एक रानीगंज में।
अरे अज्ञेय जी के निर्माण में विशाल भारत अखबार का भी तो हाथ है। अज्ञेय जी कलकत्ता की भी उपज है, की ही नहीं है, की भी उपज है। अज्ञेय जी मेरे कुशीनगर में पैदा होते हैं, कसिया में, बुद्ध की निर्माण स्थली में पैदा होते हैं। अज्ञेय का कलकत्ता साधारण नगर तो नहीं है, प्राण तीर्थ है भारतीय संस्कृति का। और हिंदी का कहो, संभवतः भारतेंदु से लेकर पाषाण तक कलकत्ता के ऋणी हैं, न माने वो अलग बात है।
जी।
चाहे अज्ञेय जी हुए, चाहे शायद मुक्तिबोध भी किसी प्रसंग में आए होंगे, गालिब का तो सुने ही हो, वो अलग बात है। मुझे तो गर्व है कि मेरा कलकत्ता है और मेरे कलकत्ता ने हुक्म दिया तो इस बार आया हूँ। मैंने लिखा भी है कि गाँव ने तो मुझे भगाया, कलकत्ता ने मुझे अखबार में जगह दी, पाला पोसा, बहुत कुछ दिया। आज कलकत्ता ने बुलाया है मुझे।
या तीसरी बार फिर जब कोलकाता में मुलाकात हुई थी आपसे अज्ञेय जी से आपकी तीसरी बार जब हाँ।
किससे? मेरी बस मंचों पर ही हुई, मंचों पर आखिरी बार शायद भारतीय संस्कृति संसद के कारण
अच्छा। हाँ हाँ वो क्या वहाँ वहाँ पर मुलाकात हुई थी।
वहाँ का तो बतलाया, वहाँ से बस मंच का था, मंच पर थे वे, हम भी थे, जगदीश गुप्त भी थे, भवानी भाई भी थे, परमानंद श्रीवास्तव भी थे।
अच्छा। भवानी भाई भी थे। वो कुछ बोल नहीं पाए थे अज्ञेय जी शायद।
नहीं, आगे जी ज़्यादा नहीं बोले, बोल ही बोलना चाहते ही नहीं थे।
अज्ञेय जी कुछ बोल
दीपक उन्होंने जलाया था, खामोश थे। भवानी भाई के आग्रह को मानते हुए अंततः कुछ बोले थे।
तो वहाँ आप दोनों में के बीच में बातचीत हुई थी।
नहीं, वहाँ बात नहीं, बातचीत तो वहाँ रानीगंज में भी बात नहीं हुई, मुस्कुराहटों का आदान प्रदान ज़रूर हुआ, जो उनके स्वभाव में भी था। और मेरी भी प्रकृति ऐसी है कि मैं नहीं ज़्यादा एग्रेसिव संबंध बनाने के लिए बहुत एग्रेसिव नहीं हुआ करता। इस चाहे अपने स्वाभिमान की बात कर दो या जो भी, तुम लोग खुद मेरे अपने हो, लेकिन कितना तुम लोग का फ़ायदा उठाना चाहा होगा मैंने, अलग से तो कुछ नहीं, सहजता बस।
हम्म, हम्म।
मुझे तो खुशी है कि तुम हो, मीरा है, और लोग भी हैं कलकत्ता के मेरे साथी।
अच्छा जेल प्रसंग को लेकर कुछ कह रहे थे उसी समय जेल जेल की यात्रा को लेकर एक जेल जेल जो गए थे आप जेल यात्रा।
कौन यात्रा? वो तो बतलाए थे तुमसे, बात हुई थी,
क्या बात हुई थी? क्या
अब फिर उसको क्या दोहराया।
क्या प्रसंग था?
वो घटना तो तुमसे बतलाई दी है। कलाकार स्ट्रीट में, समय नहीं याद आ रहा है मुझे, सन भी भूल ही जाऊंगा, लगभग नौ या दस बजे मैं अपने एक साथी के साथ एक तरह से थकान मिटा रहा था, पड़ा हुआ था।
हम्म, हम्म, हाँ।
हाँ, दो सिपाही आए, पकड़ लिए।
हम्म,
जैसा तुमसे मैंने संकेत किया, मेरे पास संजोग से एक छुरा भी था।
हाँ।
बड़ा बाजार थाने में ले गए लोग। वहाँ पूछा गया नाम हम, मैंने कहा मेरा नाम मंगरू हरिजन है, बाप का नाम मंगरू हरिजन, गुरु हरिजन।
मंगरू हरिजन हाँ। हम्म,
ऐसे ये प्रसंग न उछाला जाए तो अच्छा है ना, ये एक बात मान के चलना, क्योंकि अभी ज़िंदगी है, अभी ज़िंदगी है, ये तुम इसको नज़रअंदाज कर जाओ।
अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा। अच्छा तो इसको छोड़ दीजिए। नहीं इसको छोड़ दीजिए।
हाँ, बात समझ रहे हो ना?
तो तो आपके रचना कर्म पर मुक्तिबोध जी का क्या प्रभाव पड़ा?
मेरी रचनाओं को देखोगे और तब समझोगे। वह जो अंतर्द्वंद्व है, एक हद तक मैं मेरे यहाँ आते हैं, लेकिन मेरे अपने, मेरे जीवन के हैं, मेरे समाज के हैं।
जी।
मेरा वक्त मेरी रचनाओं से बोलेगा, मुक्तिबोध के और मेरे वक्त में जो अंतर होगा, वह अंतर तो अलग अलग रूपों में प्रतिफलित होगा ही। अगर वो हो रहा है तो ज़्यादा अच्छा है ना।
हम जुड़ते वहाँ हैं, जैसे एक बच्चा एक पोस्टर जो कविता तुमने सुनी, उस समय मुक्तिबोध जी को मैंने पूरा पढ़ा भी नहीं था, लेकिन कहने वालों ने कहा कि कहीं ना कहीं उनका असर है आपके ऊपर, समझे ना? वो तो तुम लोगों का काम है, देखो कितना हुआ। कई लोगों ने कहा
बाबा बाबा नागार्जुन का आपके जीवन पर कोई प्रभाव? रचना कर्म पर?
बाबा का, बाबा के जीवन का प्रभाव क्या पड़ेगा मुझ पर?
रचना कर्म या फिर उन
रचना कर्म में भी एक बात ज़रूर है कि चौराहे पर कृष्ण कविता मैंने उनके निर्देश पर लिखी और उनकी सहजता समझो कि वाल्मीकि की चिंता किताब पर उन्होंने शंभुनाथ जी से कहा कि इस पर कार्यक्रम करो, मैं अध्यक्षता करूँगा। मेरे लिए ये बहुत महत्वपूर्ण क्षण थे, क्योंकि वाल्मीकि की चिंता का विमोचन तो केदारनाथ सिंह ने किया था, उद्घाटन भाषण। बाबा ने शंभुनाथ जी से बात की, कार्यक्रम हुआ,
हम्म,
बड़ा अच्छा कार्यक्रम हुआ। बाबा मंच पर कविता पाठ भी किए।
हम्म,
वो कृपा शंकर चौबे ने
हम्म,
शायद वो रिपोर्टिंग भी की है, क्योंकि वाल्मीकि चिंता का विमोचन तो किया था केदार जी ने, बाबा ने उस पर भाषण दिया, बाद में कार्यक्रम हुआ उस पर, और उसी में उन्होंने कहा कि तुम अब कृष्ण पर लिखो, लंबी कविता लिखो, लिख सकते हो तुम, छंद में लिखा करो। बाबा का मेरा एक उदाहरण और है प्रसंग, छेदीलाल जी के चाय खाने का नाम सुने होंगे। उन्हीं दिनों मेरी किताब विसंगतियों के बीच आई थी।
जी।
विसंगतियों के बीच का प्रभाव कितना दारुण था और किस कदर उस पर चर्चा को रोका गया, यह एक करुण प्रसंग है हिंदी का। बहरहाल उसको छोड़ो, बाबा विसंगतियों के बीच पढ़ रहे थे और मेरी ओर ताक रहे थे।
अच्छा।
उन्होंने कहा कि वाह वाह वाह, इस कविता के लिए तो कलकत्ता आना जरूरी है। ये बाबा के वाक्य थे। उसी संदर्भ में उन्होंने एक दिन कहा कि ध्रुवदेव पाषाण सुनो, कल तुम्हारे यहाँ मैं खाना खाऊंगा। गए दूसरे दिन मेरे साथ, मेरे घर खाना खाए और वहाँ से हम लोग फिर कॉफ़ी हाउस आए अपने। एक प्रसंग और है बाबा का, जो याद करता हूँ तो बड़ा विचित्र लगता है। सकलदीप जी का चश्मा उन्होंने एक झापड़ मारते हुए छेदीलाल के चायखाने में छीन लिया था। ये खबर मुझे मिली काफ़ी हाउस में। मैंने उसी दिन नागार्जुन का कविता पाठ था भारतीय भाषा परिषद में।
कपिल जो चश्मा को फिर लौटाए थे।
बता रहा हूँ, वहाँ लौटा है। बाद में वो नारायण जी और जा करके चश्मा लौटवाए। शायद तुमने सुना होगा इस घटना को।
हाँ।
हाँ, उसके पीछे की कहानी मत मत पूछो, मैं जानता हूँ।
तो सकलदीप जी ने कोई मजाक कर दिया था क्या बाबा से?
कुछ नहीं महाराज, सकलदीप सिंह से मेरी पटे न पटे, सकलदीप सिंह एक सीरियस आदमी थे। और तुम सोचो, सकलदीप सिंह उम्र दराज आदमी थे, अगर बाबा ने छीना और वो हाथ उठा देते तो क्या होता। लेकिन बाबा मनोवेगों पर अनुशासन अपने नहीं रख पाते थे, एक बात ये सच है।
और उसी संदर्भ में मैंने कहा था कॉफ़ी हाउस में कि अब ये नाटक करके निराला बनने चले हैं।
अच्छा।
उस दिन की घटना है। भारतीय भाषा परिषद में उनका एकल कविता पाठ था।
हाँ।
सब लोग आए, साथी लोग चला जाए। हम कहे, हम नहीं जाएँगे। कह लो क्यों? हमने कहा, क्यों जाएँगे? वो सकलदीप भाई का हमारा चश्मा छीनते हैं। नाटक करके निराला बनेंगे अभी। तुम लोग जाओ, मैं सब से थोड़ी झड़प भी मेरी हुई इस बात पर। मैंने कहा, ना, ये मैं नहीं कर सकता हूँ। बाबा हैं मेरे बाबा हैं, लेकिन सकलदीप रचनाकार हैं। और ये क्या किया इन्होंने? जबकि नारायण जी वगैरह जाकर मना वना के चश्मा लाए थे, सुने होंगे इस घटना को तुम। उसके पीछे भी था, कारण था, उकसाया गया कारण था। उकसावे बात का नाम मत पूछो मत पूछो। मेरे एक मित्र यहाँ होते थे, अक्षय उपाध्याय नाम सुने होंगे। मेरे प्रति भी बाबा का एक बार का आचरण मुझे याद आता है।
हाँ।
अलख नारायण के साथ मैं प्राय हम लोग रहते साथ में, वे गए बाबा कुछ ऐसा बोले जो अच्छा नहीं था, नहीं बोलना चाहिए उन्हें, लेकिन उसी दिन वो अक्षय के यहाँ खाना खा के आए थे।
हाँ। हम्म।
मैंने कहा कि बस यही ध्रुवदेव मिश्र पाषाण तो जन्म चुका है, जिसके बारे में जाकर दिल्ली में ही उन्होंने कहा था कि हिंदी का सबसे तेजस्वी स्वर इन दिनों कलकत्ता में है।
हम्म।
ये खबर मुझे मिली दिल्ली से ही, लेकिन दिल्ली वाला भी कोई ये नहीं कर सकता कि पाषाण ने कहा कि मुझ पर लिखो, जबकि लिखा गया है पाषाण पर, ऐसा भी नहीं नहीं लिखा गया, गवाहियाँ सामने हैं। और आज तो निर्भय जैसे लोगों का प्यार मुझे हासिल है, विश्वास हासिल है। और जिन लोगों का संभावित ये पत्थर पत्रिका वाला मामला तुम जानते ही हो, ठीक है, दुबली पत्ती पत्रिका है, लेकिन लेकिन वो सामग्री, और मुझे गर्व है कि उसमें जो कुछ छपा है मेरे कहने से तो नहीं छपा है, या मैं कहने तो नहीं गया कि तुम मुझ पर लिखा दो, मुझ पर निकालो, ये मैं कहने नहीं गया।
नहीं वो तो ठीक है।
या देवेंद्र का जो विश्वास मुझे मिला, तो मैं कहीं से भी पछतावे की स्थिति में नहीं हूँ, प्रसन्न हूँ।
नहीं सही बात। जी जी। जी जी। ठीक है तो फिर इस बातचीत को यहीं पर
हम्म।
धीरे धीरे।
ये भवानी भाई के बारे में बात करता है, भवानी भाई का आशीर्वाद भी मुझे मिला है। मैंने उन पर कविता लिखी है, जबकि इन लोगों से मेरा कोई परिचय नहीं था।
हो गया।
नहीं ठीक है आइए ना।
ठीक है अब यहीं तक रहिए।
चलो वहाँ तक चलेंगे।
अरे ना हो गया तो।
नहीं ठीक है।
ठीक है ठीक है।